फूवी का स्टार्ट एनी नामी 30 साला औरत से होता है जिसका बेकरी का कारोबार अच्छा ना जलने की वज़े से वो बहुत से माली मसले जेल रही है इस पुरे वक्त में उसका बॉइफरिंट भी उसे छोड़ के चला जाता है अब वो एक जूल शॉप में काम करती है और केल अपनी बेस्ट फ्रेंड लिलियन के साथ सुपा चुपके फ्री एक्सेस की क्लास कॉपी करती है ताके उन्हें पैसे ना देने पड़े एनी की जिंदगी में एक ही चीज अच्छी है और वो है उसकी बेस्ट फ्रेंड लिलियन जिसकी अपने बॉइफरिंड डग से मंगनी और बहुत जबी शादी होने वाली है अगले सीम में लिलियन और एनी क्रेस्ट रॉट में होते हैं जहां लिलियन एनी से कहती है कि वो उसके लिए उसकी शादी पर मेड ओप आउनर बने एनी लिलियन की बाद तो माल लेती है पर उसे की खुट समझ नहीं आ रही थी कि अन जिन्दगी में इतने मस्ते होने के पाद भी वो ये सब कैसे मानेज़ करेगी और अब वो अपनी बेस्ट फ्रेंड का दिल भी नहीं दोर सकती थी इस ते चुपकर के हां बोल देती है इंगेजमेंट पार्टी में लिलियन एनी को ब्राइड समेट से मिलबाती है जिनमें उसकी काजन इता उसकी आफिस की दोस्त बेका डग्स की मूँ भत लेकिन अच्छे दिल की बहन मेगन और डग के बॉस की अमीर और खुबसूरत बीवी हेलन शामिल होते है इंगेजमेंट पार्टी में एनी ब्राइड की बेस्फरेंड की स्पीच देती है जो के एक छोटी स्पीच होती है जिबके हेलन स्टेज पर आकर बहुत जिस पाती स्पीच देती है वो ये जाहिर करती है कि हेलन ही लिलियन की बेस्ट फ्रेंड है और जो टाइम उन दोनों ने साथ कुछा रहे हैं वो ही सबसे ग्याद का है ये सब देखे एनी को ज्यादा अच्छा नहीं लगता फिर इस दिन के बाद से एनी और हेलन में मस्ते शरू हो जाती है एनी और हेलन एक दूसरे से काफी जेलिसी रखते हैं और खुट कर बहतेरे इन थाबत करने के लिए मुकाप्र बाजी पर उतर आते हैं क्योंकि वो दोनों ही एक दूसरे को लिलियन की बेस्ट फ्रेंड मानते हैं करम देखते हैं कि ब्राइडल शाप जाने से पहले एनी ब्राइड्समेड क्रुप को रेस्टरांट लेके जाती है जहां हेलन के लावा बाकी सब खाना काते हैं जिसके बाद सब ब्राइडल शाप के बाहर खड़े होती है एनी ब्राइडल शॉप में एंट्री करवाने में नाकाम्याब रहती है जबकि हेलिन अपने पैसम की ताकत को इस्तमाल करेकि वहाँ एंट्री हासिल कर लेती है शॉप में एनी लिलीन की तवज्जो हासिल करने की कोशिश करती है और उसे कुछ ड्रेसस दिखाती है लेकिन यहाँ भी सारी तवज्जो हैलिन को ही मिलती है साथ ही साथ लिलीन सब को बताती है कि इसके शादी के कप्रे तो किसी मश्यूर फ्रांस के डिजाइने ने डिजाइन की है सब ही ब्राइड़ में फैसला करती है कि वो इवेंट के लिए dresses खरीदने से पहले पहन कर देखेंगी इसनी वो सब dresses ट्राइ करने लगती है लिलीन को प्राइडल ड्रेस में देखे सब बहुत एमोशन हो जाती है वो इतनी प्यारी लग रही होती है कि कोई भी उसे नजिन नहीं हटा पाता तब ही मेडन को वामिट महसूस होने लगती है सबको लगता ही कि शायदी रेस्टरान के खाने की वज़े से फूट बॉइसनिंग है लेकिन उसने वो खाना के लिए तो नहीं खाया था इसलिए उसके कुछी टाइम बाद सबकी ही तबित खराब होने लगती है राइड और ब्राइड समीट शोप में इधर उधर तबित खराब होने की वज़े से भाग में लगती है जबकि शोप के वर्कर्स अपने ड्रेस्स की वज़े से परिशान हो रहे थे उसकी परिशानी जाइस भी थी क्योंकि कुछी टाइम बाद लिलियन वॉमिट करते हुए प्राइडल ड्रेस का पुरा हाल करते थी है हेलन के इलावा सबकी तबित बहुत खराब हो जाती है सबके ठीक होने के बाद अब इन्हें बैचलर पार्टी की त्यार गयां करनी थी एन्हें सबको आइडिया देती है कि इन्हें लिलियन के लेक हाउस में पार्टी करनी जाएए जबके बागी सब हेलन के लास वेकस में बाचलर पार्टी करने वाले प्लान को पसंद करते है और इस तरह हेलन एक पर फिर एन्हें से बाजी मार जाती है सब लास्ट वेकस जाने के लिए फर्स कास की टिकेट्स लेती है जबकि एनी अकेली ही एकॉनमी कास में जाती है क्योंकि उसके जो हालात है वो ये टिकेट ले नहीं सकती और हेलन से मतब भी नहीं लेना चाती थी फ्लाइंग के डर को खतम करने के लिए एनी हेलन की दी हुई तवाई और शर्बत ले लेती है जिससे एनी नशे में चली जाती है और अपनी सीट से उठ चे प्लेन में इदर उदर खूम बें लगती है प्लेन का स्टाफ उसी ये सब करने से मना करता है तो उसे अपनी स्वीटर बाप इसाने पर खौब में चीजे नजर आने लग जाती है इस सब की वज़े से वो पुरी तरह डर जाती है और उसके इस टर की वज़े से प्लेइन में मौचूद सब लोग खबरा के शूर मचाने लगती है सिच्वेशन हाथ से बाइर होने पर प्लेइन को लास वेगस के बज़ाए कैस्पर सिटी में लांड कर देती है अब ये लास वेगस तो पहुंच नहीं पाय थे इस दिये पार्टी का प्लान तो कैंसल हो जाता है और सब ब्राइद्समीड वापस अपने अपने घर जाने के लिए निकल जाती है एनी सब की वज़े से शिर्मिंदा हों के बाद में सबसे माफी मांगती है एनी कीन हरकोतों की वज़े से लेलियन तेक कर लेती है इतने में उसे पीछे पुलिस की कार दिखाई देती है और वो अपने गारी रोग देती है नेथिन नामी पुलिस आफिसर उसे कहता है कि वो नशे में गारी जला रही है और उसकी गारी की पीछे की लाइट्स भी खराब है एनी रोट पर कुछ जीब हरकतें करती है जिससे नेथन एनी को पसंद करने लगता है और इसको फाइम भी नहीं करता है तो ना के भीच में दोस्ती हो जाती है नेथन एनी की बेकरी का कास्टमर था वो उसे बताता है कि वो उसके केक्स को बहुत पसंद करता है नेथन इसे कह खूल ले और अपने बेकिंग के शौक को जाया ना करें नेतिन अगले दिनी एनी को बेकिंग का कुछ समहन गिफ्ट कहता है लेकिन एनी लेलियन के साथ अपनी दोस्ती खराब होने की वज़े से बहुत परिशान होती है इसलिए कोई भी बात के बगर बहां से चली जाती है अगले सीम में जी उरिशाप पर ड्यूटी देते हुए एनी की एक लड़की के साथ पहस हो जाती है जो अपनी बेस्ट फ्रेंड के लिए केफ लेने आया होती है एनी उसे कहती है कि दोस्त हमेशा के लिए नहीं होते तब ही वो लड़की उसके गेलेपन पर ताना माती है जबाब में एनी उसके लिए पुरी जबान इस्तमाल करती है जिसके फौर अबादी एनी को जूरिशाप की नौकरी से निकाल दिया जाता है और साथ ही उसके रूमेट्स भी उससे घर चोड़ने का कह देते है एनी को फिर मजबूरन अपनी माम की घर शिफ्ट करना पर जा प्राइडल शावर में एनी का लिलियन के लिए महनत से बनाया हुआ गिफ्ट नजर अदाज हो जाता है और हेलन के दिये हुए पारिस के टेकित सब की नजरों में आ जाती है वहां सब राइट के बचाए हेलन को ज्यादा एहमियत दे रही होती है जो पात एनी की समच से ब के खुब्सूरत लम हात को जानके बिगार रही है लेलियनसे अभर प्रताश नहीं होता और वो एनी को पार्टी से निकाल देती है एनी एक भार फर बेदेहानी से गारी चलारही हो तिया और अकसिदेंन करते करते बचती है एक पार पिर ने थे necessarily रोकता है और उसे बहुत एनियसे बोलती है उसका मज़ीद पिस्टी करवाने का बिलकुल मूड नहीं हेलन की वज़े से उसका दिन बैसे ही बहुत बुरा था नेथिन जवाब में बोलता है कि हेलन की वज़े से कुछ नहीं हुआ ये इसके हुआ है क्योंकि उसकी गारी के लाइट सही है नेथिन ऐनी को एहसास दिलाने की कोशिश करता है ये वो खोड ही अपने जन्डगी को सीरियस नहीं लेदी उससे अंधाजा नहीं है कि वो किस तरह लोगों का दिल गुखाती है इतने में टेज एनी को लेने वहाँ आ जाता है क्योंकि एनी ने खुदी टेज को कॉल करके बुलाया होता है टेज के आते ही ने दिन वहाँ से गुस्से में चरा जाता है रासे में टेज एनी से फ्री होने की कोशिश करता है लेकिन एनी का मूट बहुत खराब होता है और वो गारी रोकवा कर वहां से चली जाती है एनी बहुत दुक में होती है इसे वो कुछ वक्त अकेले रहती है कुछ दिर बात में गन्व से मिलने आ जाती है और उसे ऐसास दे राती है कि वो दुनिया और लोगों को अपनी प्रॉब्लम्स के लिए कसूर बाठेराना छोड़ते और अपनी जिंदगी की डोरी अपने हाथ में ले एनी इस पारे में सोचती है और उसे अमल करना शुरू कर देती है सबसे पहले वो अपनी गारी सही कराती है फिर वापस से बेकिंग करना शुरू कर देती है और नेतिन की नराज की दूर करने की कोशिशों में लग जाती है लिलियन के शादी के दिन हेलन एनी के घर आती है और उसे मदद की भीक मांगती है वो बताती है कि लिलियन गायब हो गई है और वो ये सिब अकेले नहीं संभाल पा रही फिर वो दोनों गारी में बैटके लिलियन को ठोड़ने निकल जाती है रास्ते में हेलन रो रही होती है तो एनियों से बताती है कि इस वक्त हेलन उसे मजीब बुरी लगी है क्योंकि वो रोते हुए बहुत बरी शक्रें बनाती है उसके बाद हेलन ये इकरार करती है कि लोगों से अपने जिन्दगी में इसलिए जगा देती है क्योंकि वो बहुत अमीर है और उनकी काम आती है वरना उसका कोई सचा दोस्त नहीं है सबी उससे मतलब के लिए साथ रखती है हेलन के हस्बन की मस्तरूफित की वचे से वो बहुत अकेला महसूस करती है वो सिफ अपनी तनाई को दूर करने के लिए ये सब करती है अगले सीन में रोट पर ही एनी और हेलन नीथिन को मनाती है और काफी कोश्चे करते हैं कि वो उनकी मदद के लिए राजी हो जाए और उनके साथ मिलके लिलियन को ढूंडे यानि जान के ओवर स्पीडिंग करती है हाल छोड़के गाड़ी चलाती है उन्जी अवाज में काने लगाती है और हाथ में शराप की बोतर पकड़के गाड़ी जलाती है ताकि वो नेथिन का अपनी तरफ अच्चार्ट कर सके आगर कार नेथिन उनकी मदद के लिए राजी हो जाता है और फिर वो तीनों मिलके लिलियन को ढूंडने में लग जाते है और फाइनली लिलियन अपने ही गह से मिलती है जहां वो परिशानी में बैटी होती है क्योंकि शादी का एहसास उसे टरा रहा था और वो अपनी पुरानी जिंदगी और शेह चोड़ने के लिए प्यार नहीं हो पा रही थी वहाँ एनी लिलियन को समझाती है और एक बार फिर मेड अफ ऑनर की सिमितारी संभाल लेती है शादी की तक्रीब में प्राइट्समेट की लाइन में एनी सबसे आगे खड़ी होती है इतने में हेलन एलान करती है और लिलियन के पसंदीदा सिंगस को स्टेज पर बलाती है जिस पर एनी और हेलन की हलकी सी बहत हो जाती है लेकिन बाद में सब तक बेःब को एन्जॉट करने लग जाती है लिलिन सो। रुखसत करने का टाइम आ जाता है साई बाइस मिट जस बात ही हुजाती है खास तोर पर एणी जिसके लिलीन से बहुत अच्छी दोस्थी है लिलीन अपने husband के साथ गारी में बैठ के वहां से निकल जाती है और आखरकार इतने मस्लों के बादी सही पर शादी बहुत अच्छे तरीके से गढ़े जाती है शादी के बाद एनी हेलन से कहती है कि इसने पूरी शादी को बहुत अच्छे से करवाया है हेलन और एनी आप इसके मसनों को खतम करके एक दूसरे की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाती है Hal and Nathan को Annie को लेने के लिए पुलाती है और इस तरह उन दोनों के भी दोस्ती हुजाती है Annie को भी अपनी जिन्दगी का मकसद समज़ आने रगता है और उसे नेथन के रूप में सच्छा प्यार भी मिल जाता है मूवी के आखरी सीन में एनी और नेथन पॉलिसकार में बैटके निकल जाते है यहां से उन दोनों की नए जिन्दगी का सफर शुरू होता है और मूवी का एंड जाता है थांक्यू पर वाचिंग